हेलो दोस्तों, finally JEE mains second attempt आप सभी का ओवर हो चुका है और अपने क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के बोर्ड के एग्जाम्स भी ओवर हो चुके हैं। अब असली जंग JEE Advanced. कई सारे अपने भाई बंधु इस समय इस बात को लेकर के कंफ्यूज है ना कि अब JEE Advanced के लिए क्या करें, किस स्ट्रेटजी को फॉलो करें, आगे की क्या प्लानिंग रहनी चाहिए। तो मैं आप सभी को बता दूं कि आपको बिल्कुल भी जनाब टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पूरी प्लानिंग हो चुकी है, बस आपको उस प्लानिंग को फॉलो करना है। तो सुन लीजिए, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं, जैसा कि आप सभी को पता है कि Margdarshan 3.0, this is one of the USP of Unacademy offline centre at Kota, जिसमें हम exclusively 40 to 45 days JEE Advanced की प्रिपरेशन को कंटिन्यू करेंगे। अब मुद्दा यह है कि सर ये क्लासेस किस मोड में होंगी, कौन-कौन से एजुकेटर्स इन क्लासेस में इन्वॉल्व रहेंगे, इन क्लासेस में क्या कराया जाएगा, थोड़ा सा क्या डिटेल में बताया जाएगा। बिल्कुल मैं आपको वो सारी चीजें यहाँ पर बता देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, ये जो क्लासेस हैं वो आपकी सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल से स्टार्ट होने जा रही है। अगर आप इस समय कोटा में हैं तो डेफिनेटली आपको इन क्लासेस को ऑफलाइन अटेंड करना चाहिए। अपने कई सारे ऑनलाइन लर्नर्स ऐसे भी होंगे जो इस समय कोटा में नहीं हैं, तो वो सभी लोग इन क्लासेस को ऑनलाइन मोड में अपने घर से अटेंड कर सकते हैं अगर आपके पास Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन है। और यहां पर कौन-कौन से एजुकेटर्स इन्वॉल्व रहेंगे तो मैं आपको बता दूं, फिजिकल केमिस्ट्री में वीकेआर सर, फिजिक्स में मैं खुद, मैथ्स में आपके favourite Om Sharma sir, inorganic chemistry में Durgesh Tiwari sir, one of the legend, और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में Rakesh Sharma sir from the OC. ये सभी एजुकेटर्स आपको आगे Margdarshan3.0 में JEE Advanced के लिए प्रिपेयर करेंगे under the mentorship of Mohit Bhargava sir. ठीक है भाई, अब मुद्दा यह है कि सर क्या रहेगा आगे का प्लान। तो देखो यार, मैं आपके साथ पूरा प्लान यहां पे बता देता हूं और इसके अलावा उस प्लान को हम लोग आपके साथ शेयर भी कर देंगे। ठीक है, प्लान क्या है देख लीजिएगा। ये जो क्लासेस हैं वो सिक्सटीन्थ अप्रैल से स्टार्ट होने जा रही है और आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि यहाँ पर फिजिक्स, मैथ्स, आईओसी, ओसी और पीसी के यहाँ पर चैप्टर वाइज सेग्रीगेशन किया हुआ है। जैसे कि आप देखिए सिक्सटीन्थ अप्रैल को यहाँ फिजिक्स में हम काइनेमेटिक्स कवर करेंगे, मैथ्स में वेक्टर्स एंड थ्री डी और ओसी में आइसोमेरिज्म। क्लासेस की क्या फ्रीक्वेंसी रहेगी, एक दिन में टोटल तीन क्लासेस रहेंगी। आप लोगों को ये देख करके समझ भी आ रहा होगा। जैसे जो सेकंड लेक्चर है फिजिक्स का वो होगा आपका सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल को, उसमें हम फिजिक्स में इन टॉपिक्स को कवर कर रहे होंगे, NLM, friction, circular motion and WP. Maths में पीएनसी, इसमें आईओसी में सिनर्जिक बॉन्डिंग एंड आइसोमेरिज्म। पूरी प्लानिंग है। देखिए सोलह अप्रैल से लेकर के यहां लास्ट तक आप ऑब्जर्व कर सकते हैं, एटीन्थ ऑफ मे तक पूरी प्लानिंग हो चुकी है।
तो आपने अपनी एनर्जी इस डायरेक्शन में वेस्ट नहीं करनी कि मुझे कब कौन सा चैप्टर कवर करना है, आपको सिर्फ इस स्ट्रेटेजी को क्या करना है, फॉलो करना है। अब मुद्दा यह है कि सर इस दौरान क्या हमारे एग्जाम्स भी होंगे? तो मैं आपको बता दूं, यस, वीकली आपके यहाँ पे ऑल इंडिया एग्जाम्स भी होंगे। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बीच बीच में यहाँ पे रेड बार बना हुआ है, तो ये जो रेड बार है ना, यहाँ पर इस डेट को आपका एग्जाम होगा। जैसे कि यहाँ पे आप ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे 22 अप्रैल को आपका FST, JEE mains sorry JEE advance pattern का एग्जाम, इसी तरीके से 29 अप्रैल, फिर 6 मई, फिर 13 मई, पूरी प्लानिंग है। ठीक, टेस्ट की आपको कोई टेंशन नहीं लेनी, सिलेबस कंप्लीशन की आपको कोई टेंशन नहीं लेनी। अब मुद्दा यह है कि सर एक लेक्चर 90 मिनट्स का होगा, क्या उसमें आप हमें पढ़ाएंगे? तो देखिए यार दोस्तों, आपको भी पता है ये तो संभव है ही नहीं कि अब आपको उस लेक्चर में थ्योरी पढ़ाई जाए। मेरा मानना यह है कि इस समय जो भी स्टूडेंट्स एडवांस पे फोकस कर रहे हैं उनका थ्योरेटिकल पार्ट लगभग कवर ही होगा। ठीक है, तो जैसे मैं फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो फिजिक्स में जो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव रहेगा वो क्या रहेगा कि जैसे कि यहां पर मैं जब काइनेमेटिक्स डिस्कस करूं तो काइनेमेटिक्स में वो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि क्वेश्चन सॉल्विंग में हमारी हेल्प करेंगे वो आपको बता दूं। कुछ ऐसे स्टैंडर्ड अच्छे क्वेश्चंस कराऊं मिसलेनियस प्रोफाइल के, जिससे आपके चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपके रिवाइज हो जाए। मतलब ये सेशन जो है वो बहुत ही इफेक्टिव सेशन रहने वाले हैं। मतलब 90 मिनट्स में हम उन सारे एस्पेक्ट्स को कवर करने की कोशिश करेंगे जिससे आपको JEE Advanced के पीवाईक्यूज को करने में और हमारी जो क्यूएफटी बुक है उसे सॉल्व करने में आपको हेल्प मिले। अब आप में से कुछ सारे बच्चे ये भी सोच रहे होंगे ये क्यूएफटी बुक कौन सी है, तो मैं आपको बता दूं कि जो भी स्टूडेंट्स इस Margdarshan3.0 बैच को ज्वाइन करेंगे उन्हें हम क्यूएफटी बुक भी प्रोवाइड करेंगे। ठीक, क्यूएफटी बुक क्या है? क्यूएफटी बुक में चैप्टर वाइज हर एक चैप्टर से one of the best collection लिया गया है क्वेश्चंस का, और ये जो बुक है that is designed specially for those students who want to secure the rank under the top 100. अब मुद्दा ये है कि सर क्या क्यूएफटी के हमें सॉल्यूशंस भी मिलेंगे? बेटा पीडीएफ सॉल्यूशन नहीं, आपको इवन इसके हम वीडियो सॉल्यूशंस प्रोवाइड करेंगे। हमारा जो ये यूट्यूब चैनल है Kota Pulse by Unacademy, अगर आप इसके प्लेलिस्ट में जाकर के देखेंगे तो हम लोगों ने ऑलरेडी लगभग 80 टू 90% चैप्टर्स के डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशंस भी अपलोड कर दिए हैं। सर क्यूएफटी की हार्ड कॉपी मिलेगी या सॉफ्ट कॉपी? भाई सिंपल सी बात है, जो हमारे ऑफलाइन लर्नर्स हैं उन्हें हार्ड कॉपी मिलेगी, जो कि यहां पर 16 अप्रैल के बाद क्यूएफटी की बुकलेट ले सकते हैं, और जो हमारे ऑनलाइन लर्नर्स हैं उनके लिए ये क्यूएफटी बुकलेट जो है वो Unacademy के ऐप पर अपलोड कर दिया जाएगा। ठीक है भाई, तो आई होप कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और इस बात को ध्यान रखिएगा कि अगर आप इस प्लान को बहुत सिंसियरली फॉलो करते हैं तो आपको इसके अलावा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक इफेक्टिव और एक ऐसा कंप्रोमाइज प्लान आपके लिए तैयार किया गया है जो कि सच में आपकी बहुत हेल्प करेगा। And this is not a first time, आपको पता है मार्गदर्शन जो बैच है, जब से हमारे ऑफलाइन सेंटर्स ओपन हुए हम हर साल इस प्रोग्राम को रन करते हैं और इस प्रोग्राम से बहुत सारे स्टूडेंट्स का फायदा होता है। तो हमारे जितने भी ऑफलाइन और ऑनलाइन लर्नर जो इस समय इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी डाउट हो तो प्लीज उसे कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर बताएगा। मैं आपके सारे कमेंट्स पढ़ूंगा और कोई भी अगर जेन्युइन प्रॉब्लम होगा तो उसका सॉल्यूशन भी फाइंड आउट करेंगे। यहाँ पे कुछ अपने स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जो फर्स्ट टाइम हमारे साथ इंटरेक्ट कर रहे होंगे। ऐसा कोई भी स्टूडेंट अगर इस मार्गदर्शन बैच को ज्वाइन करना चाहता है तो मैं आपको बता दूं कि उसका लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे, that is a registration link, तो आपको वहां पे वो जो प्राइस है वो आपको थ्री ट्रिपल नाइन दिखाई देगा, ठीक है। उसमें क्या है कि अगर आप यहां सेंटर पे आके रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उस केस में आपको अबाउट 50% स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो कोई भी नया स्टूडेंट जिसके पास प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं है, जो हमारा ऑफलाइन लर्नर नहीं है, वो यहां पर ऑफिस में आकर के रजिस्ट्रेशन कर सकता है if they want to get a scholarship. I hope ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। और ये पूरा प्लानर जो है, अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि ये जो प्लानर है इसे भी हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, जिससे आपको ओवरऑल हमारी पूरी प्लानिंग के बारे में पता चल जाए। तो देखो भाई, अब तुम्हें दिमाग नहीं लगाना है, you have to follow us, है ना। अंधभक्त बन के नेक्स्ट 40 टू 45 डेज आपको हमें फॉलो करना है। This is a complete road map जो आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाएगा। तो तैयार हो जाइए एकदम मस्त होकर के। अब यहां पर कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे कि सर अभी तो थोड़ा सा हमारे पास वक्त है, क्योंकि क्लासेस स्टार्ट होंगी 16 से, तो अभी हमारे पास 4 टू 5 डेज का भी टाइम है, तो इस टाइम को हम कैसे यूटिलाइज करें। तो देखिए मेरे दो रिकमेंडेशन है। अगर आपका कोई भी चैप्टर जिसमें आपको लग रहा हो कि यार ये चैप्टर मैंने कंप्लीट नहीं किया या इसकी थ्योरी जो है वो मुझे अच्छे से नहीं आती, तो आप वो कवर कर सकते हैं। और अगर आपका सब कुछ कंप्लीट है तो मैं आपको ये कहूंगा कि लास्ट ईयर हम लोगों ने JEE Advanced के टाइम पर लॉन्ग मैराथन सेशंस लिए थे, महा marathon sessions in physics, chemistry और मैथ्स, और वो सारे सेशंस हमारे प्लेलिस्ट में अवेलेबल हैं, तो आप जाकर के उन सेशंस को भी अटेंड कर सकते हैं। वो सेशंस ऐसे हैं जिसमें लिमिटेड नंबर ऑफ आवर्स में आपका एंटायर सिलेबस का क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हो जाएगा। आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे। इफ अगर अभी भी आपको कोई डाउट है, please write down in a comment box, I will reply. Thank you so much, let's crack it.